नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि रिया चक्रवर्ती को दोस्तों आज सीबीआई की टीम सुबह ही सुबह दोस्तों उसके घर पर छापेमारी हुई है और रिया चक्रवर्ती को सीबीआई की टीम सुशांत केस में एक बार फिर से उठा करके ले गई। जी हां, आपको बताया दोस्तों, रिया चक्रवर्ती एक बार फिर से बहुत ही जल्द जेल के पीछे जाने वाली है। कैसे दोस्तों रिया चक्रवर्ती एक बार फिर से जेल की हवा खाने वाली है, पूरी जानकारी मैं आप सभी को दूंगा, इसलिए वीडियो को हर हाल में अंत तक देखिएगा। दोस्तों, दरअसल सुशांत सिंह राजपूत केस में लगातार हमारी जांच एजेंसियां जो मेहनत कर रही थीं, उसी मेहनत का दोस्तों अब फल मिलने लग गया है और दावा किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती जो है उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। जी हां, क्योंकि सीबीआई की टीम को दोस्तों दिन रात की मेहनत मशक्कत करनी पड़ रही थी, लेकिन क्योंकि कोई सबूत नहीं था इसी वजह से सीबीआई की टीम ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रही थी। लेकिन अब दोस्तों सीबीआई की टीम ने किया भी है और रिया को गिरफ्तार भी किया है। रिया चक्रवर्ती के खिलाफ पहले तो सीबीआई की टीम ने जमकर सारे के सारे सबूत ढूंढे, खंगाले और जैसे ही दोस्तों सारे के सारे सबूत मिल गए तो उसके बाद रिया चक्रवर्ती को उठा करके हमारी जांच एजेंसियों ने दोस्तों हमेशा हमेशा के लिए जेल में डाल दिया है। इसके बाद यहां तक माना जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती की दोस्तों हालत खराब हो गई है और जल्द ही रिया चक्रवर्ती सारी सच्चाई उगल देगी और बता देगी कि हमारे सुशांत सिंह राजपूत के साथ रिया चक्रवर्ती ने क्या किया, कहां लेकर के गई थी सुशांत को और किस तरह से सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या कांड किया। यानी कुल मिलाकर के अगर दोस्तों मैं कहूं तो अब रिया चक्रवर्ती ही सारे खुलासे करने वाली है और रिया चक्रवर्ती ही खुद बताएगी कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या-क्या कांड हुए थे। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।